Hello guys, good morning and welcome back to my YouTube channel Manjna Bhardwaj fitness vlogger. तो दोस्तों, आज मैं करने वाली हूँ बहुत ही ज़्यादा सिंपल एक्सरसाइज आपके हैंगिंग belly fat के लिए। जी हाँ, अगर आपका पेट बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गया है और आप झुक नहीं सकते, ज़्यादा जंपिंग नहीं कर सकते, तो ऐसी कौन सी एक्सरसाइज करें जिससे आपका पेट जो है बिल्कुल फ्लैट हो जाए। तो गाइज़, ये है मेरी फर्स्ट वाली एक्सरसाइज। आपको झुकना है, पर उतना झुकना है जहाँ तक आपकी बॉडी अलाउ करे। देखो, मैं तो पैरों को भी टच कर सकती हूँ, बट आपको ज़्यादा पैर टच नहीं करने। जहाँ तक भी आपकी बॉडी अलाउ कर रही है, नीज तक अलाउ कर रही है या नीज से थोड़ा ऊपर नीचे अलाउ कर रही है, वहाँ तक आपको लेके जाना है और जो है आगे पीछे करते जाना है। इस तरह से आपने कम से कम कंटिन्यू थर्टी या फोर्टी सेट कर लेने हैं और फिर थोड़ा सा रेस्ट लेनी है, फिर दोबारा से थर्टी या फोर्टी सेट कर लेने हैं। कम से कम आपको इसके करने हैं हंड्रेड तक सेट। ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल एक्सरसाइज है हमारे हैंगिंग बेली के लिए। जितना भी आपका आगे पेट बड़ा हुआ है, इस तरह से आप सिंपल सी एक्सरसाइज से शुरू करेंगे, पेट आपका बहुत जल्दी कम हो जाएगा। मेरी कोशिश ना यही रहती है कि मैं आपको बहुत ही सिंपल एंड इजी वर्कआउट बताऊं। और कल ही अभी मुझे मैसेज आया था मेरे एक सब्सक्राइबर था सब्सक्राइबर का, तो उन्होंने मुझे बोला कि मेरा वेट ना 90 केजी है, क्या मेरा वेट कम हो सकता है? आप ऐसा क्यों सोचते हो कि आपका अगर 90 या 100 केजी वेट है तो कम नहीं हो सकता? ज़रूर हो सकता है। आप ये बोला करो कि मुझे भी ना अपना वेट कम करना है, मुझे एक्सरसाइज बताओ कौन सी करूँ। ये पहले आप थोड़ा सा डिमोटिवेट हो जाते हो, कम हो सकता है आपका वेट 90 से 50 हो जाएगा। बस आपको एक्सरसाइज रोज करनी है, एक भी दिन मिस नहीं करना है। बहुत ही प्रॉब्लम है तब मिस कर दो, बाकी आपको खाने पीने का भी ध्यान रखना है। एंड गाइज, ये मेरी सेकंड वाली एक्सरसाइज है, बहुत ही सिंपल है। इस तरह से हाथों को कर लेना है और नीज को राइट लेफ्ट करते करके मोड़ना है आपने। बहुत ही ज़्यादा यूजफुल एक्सरसाइज, बोथ हमारा बेली एंड साइड फैट कम कर देगी। और जो भी एक्सरसाइज है ना, हमारा पेट ही नहीं, हमारा फुल बॉडी फैट लॉस करती है। और जब भी हमारा पेट कम होने लगता है ना, तो पूरे शरीर का फैट अपने आप कम हो जाता है। तो गाइज़, आपने ये चीज़ें हमेशा ध्यान रखनी है, कभी भी डिमोटिवेट नहीं होना। जितना भी आपका वेट है, अगर आपको महीने में रिजल्ट चाहिए तो महीने में मिल जाएंगे, हफ्ते में चाहिए तो हफ्ते में भी आपको दिख जाएगा कि आपका वेट कम हो रहा है। वो कैसे? एक तो आपने क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ घर का खाना खाना है, ऑन टाइम खाना खाना है। खाने का एक डिसिप्लिन रखो कि भाई मुझे नौ बजे ब्रेकफास्ट करना है या आठ बजे ब्रेकफास्ट करना है, ग्यारह बजे मुझे कोई फ्रूट ब्रेक करना है, दो बजे मुझे अपना दाल चावल सब्जी रोटी खानी है। शाम का नाश्ता भी आप चाय ले सकते हो, लो फैट दूध वाली चाय और कम चीनी वाली चाय। और जो है मुझे साढ़े छः बजे अपना डिनर ख़त्म कर देना है, साढ़े छः सात बजे तक अपना डिनर ख़त्म कर देना है। और डिनर जो है बिल्कुल हल्का फुल्का डिनर आपने करना है, हैवी डिनर बिल्कुल मत करो।
तीन रोटियों की भूख है, दो खाओ, दो की भूख है, एक खाओ। चाहे दाल या सब्ज़ी की क्वांटिटी ज़्यादा रख दो, पर आपको कोशिश करनी है कि उनमें कम तेल में बना हुआ खाना हो। सब्ज़ी हमारी कम तेल में बनी होनी चाहिए, दाल भी हमारी कम तेल में बनी होनी चाहिए। इससे आपका वेट बहुत जल्दी कम हो जाएगा। एंड गाइज़ ये मेरी नेक्स्ट वाली एक्सरसाइज है जो मैं आपको लेट के बता रही हूँ। ये हमारा belly fat बहुत जल्दी कम कर देती है। मैंने ना अपनी नीज़ को इस तरह से पकड़ा और पकड़ के रखा और या, या मैंने 10 या 20 30 सेकंड तक इसी तरह से पकड़ के रखा। होल्ड करके आपको रखना है अपनी नीज़ को, जिस तरह से मैं होल्ड करके रख रही हूँ। आपको ना अपनी बेली को दबाना है, मतलब एक तरह से आपको प्रेशर फील करवाना है बेली को, और इससे हमारा पेट बहुत जल्दी अंदर चला जाता है। सबको इसको ट्राई कर सकते हैं, बिगनर, हैवी वेट वाले, एज ग्रुप वाले भी ट्राई कर सकते हैं। देखो, प्रैक्टिस मेक मैन परफेक्ट। धीरे धीरे आप स्टार्ट करो। मुझे पता है जिनका हैवी वेट होगा वो इस तरह से फोल्ड हो सकता है, उनको दिक्कत आए, बट जैसे भी आप कर पा रही हो ना, जैसे भी आपकी बॉडी अलाउ कर रही है वैसे करते जाओ। बस आपको आ, मतलब है अपना वर्कआउट करने से, ठीक है। थोड़ा सा अगर आपका 90 या 100 के जी वेट है, आप रात का खाना स्किप कर दो अगर कर सकते हो तो। देखो, एक दो दिन, दो तीन दिन दिक्कत आएगी, फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आपको आदत हो जाएगी। दो तीन दिन रात का खाना मत खाओ। आप क्या करो, साढ़े छः बजे तक कोई अपना फेवरेट फ्रूट खा लो, मैंगो और बनाना को छोड़ के तरबूज कुछ भी खा सकते हो, वाटर वाटरमेलन ले सकते हो। आजकल खीरे बहुत अच्छे आ रहे हैं, हरे हरे खीरे, वो खा सकते हो। साथ में चुकंदर, गाजर, जो भी आप लेना चाहो ले सकते हो। इस तरह से आप करोगे ना, बहुत जल्दी आपका वेट कम हो जाएगा। ट्रस्ट मी गाइस, थोड़ा सा कष्ट होता है शरीर को, बाकी आपकी बॉडी में कोई कमी नहीं आएगी। आप सोचो कि मैं रात को खाना नहीं खाऊँगा तो मैं पता नहीं क्या कमी आ जाएगी, ऐसा कुछ नहीं होगा। इवन आप बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाओगे। तो रात का खाना खाने की जगह फ्रूट की डाइट लो या सैलेड की डाइट लो, बहुत ही बेस्ट ऑप्शन आपके लिए, और इससे आपका वेट बहुत जल्दी कम हो जाएगा। अगर मान लो चलो आप नहीं रह सकते, आपको खाना खाना ही है, ठीक है, तो आप ऐसा करो साढ़े पाँच बजे खा लो जो खाना है आपको, साढ़े पाँच छः बजे खा लो, जो भी आपको दाल रोटी सब्जी खानी है ना खा लो। उसके बाद कुछ मत खाओ सुबह आठ बजे तक, सिर्फ आठ या साढ़े आठ बजे अपना ब्रेकफास्ट करो। मैं बोलती हूँ ना, आपको तीन चार दिन में रिजल्ट दिख जाएँगे। कोई आपको ज़्यादा ताम झाम नहीं करना पड़ेगा, बस एक्सरसाइज रोज़ करनी पड़ेगी, वो भी आधे आधे घंटे का वर्कआउट लेके चलो, वो इनफ है आपके लिए, ठीक है। एंड गाइज ये मेरी नेक्स्ट वाली एक्सरसाइज है, बहुत ही अमेजिंग एंड यूजफुल एक्सरसाइज। अगर आपको नीचे फर्श चुभेगा ना, आप कोई भी मतलब गुदगुदा सा गद्दा या कुशन वगैरह रख सकते हैं। अगर आप गद्दा रखेंगे ना, उससे बहुत अच्छे से ये वाली एक्सरसाइज हो जाएगी। ये हमारा पेट बहुत जल्दी अंदर कर देती है, बाकी फुल बॉडी फ्लेक्स ऐसी होती है, फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है बढ़ती है फुल बॉडी की। तो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग एंड यूजफुल एक्सरसाइज है। इस तरह की सिंपल सिंपल एक्सरसाइज करके भी हम अपना पेट बहुत जल्दी अंदर कर देते हैं और पेट सच में अंदर हो जाता है। या आप खुद ट्राई करना, खुद इन एक्सरसाइज को रोज़ करना, आपको वन वीक में रिजल्ट दिख जाएँगे।
एंड गाइज ये मैंने नेक्स्ट वाली की, अपने नीज़ को फिर से मैंने फोल्ड किया और इस तरह से थोड़ा सा 10-20 सेकंड तक मैंने इसको दबा के रखा। सेम आपको भी एज इट इज़ ऐसे करना है। बहुत ही यूज़फुल एक्सरसाइज है सारी ही। देखो इसमें आपको ना कहीं जंपिंग दिखी ना कोई रनिंग दिखी, ठीक है। इस तरह की आसान सी एक्सरसाइज करके भी आप अपना वजन घटा सकते हैं। तो आपने सारी एक्सरसाइज ट्राई करनी है, धीरे धीरे करो, कोशिश करो सबके हंड्रेड हंड्रेड सेट कर सको, नहीं कर पा रहे हो फिफ्टी सिक्सटी लेके चलो, ठीक है। आज मैंने फिफ्टी कर लिए, कल मैं सिक्सटी करूँगी, परसों मैं सेवेंटी करूँगी, इस तरह से आपने करना है। और मेक श्योर आपने अपनी डाइट का भी पूरा पूरा ध्यान रखना है। जितना हमारा एक्सरसाइज हेल्प करेगी हमारा वजन घटाने में, उतना हमारा डाइट का भी बहुत मेन रोल होता है हमारा वजन घटाने में, हेल्दी बनाने में। तो गाइज़ ये सारी चीज़ें आपको साथ में लेके चलना है, बहुत जल्दी आपके पूरे शरीर का मोटापा ख़त्म हो जाएगा। और आज मैं ना यही सोच रही थी कि आज मैं आपको सिंपल सिंपल सी एक्सरसाइज बताऊं जिसको करके आपका बहुत जल्दी पेट, thigh fat, full body fat loss हो जाए। तो मेरी नेक्स्ट वाली एक्सरसाइज है, आप देख रहे हो कितनी सिंपल है, थोड़ी थोड़ी सी मूवमेंट करनी है, फिफ्टी या सिक्सटी सेट लेके चलो, इतनी सी मूवमेंट करो, बहुत जल्दी आपका वेट कम हो जाएगा। तो कोशिश करने वालों की ना कभी हार नहीं होती, आपने हार नहीं माननी कि मेरा वेट कम नहीं हो सकता, वेट ज़रूर कम होगा, आपने बस कोशिश करते जाना है। आज रिजल्ट नहीं आए, कल नहीं आए, परसों नहीं आए, एक दिन ज़रूर आपको रिजल्ट आएंगे, एक हफ्ते बाद ही आ जाएंगे। मेरा जब बहुत हैवी वेट था ना, मैं सेवेंटी वन के जी की थी, तो मुझे जब मेरा वेट कम होने लगा था ना, मैंने बहुत सारे चेंजेस देखे अपनी बॉडी में। तो मतलब चेंजेस क्या देखे कि जब मेरा मैं एक्सरसाइज कर रही थी, मैंने ये देखा कि आ, कौन सी एक्सरसाइज से मेरा वजन बहुत जल्दी कम हो रहा है, क्या खाने से बढ़ रहा है, क्या खाने से नहीं बढ़ रहा है, वही सारी चीज़ें मैं आपको बताती हूँ। जो सारी चीज़ें मैंने खुद पे आजमाई हुई हैं ना, वो मैं आपको बताती हूँ, मैं कोई फेक चीज़ नहीं करती। मतलब मुझे इन चीज़ों ने असर दिया है, रिज़ल्ट देखा है, तब मैं आपको बताती हूँ। तो इसलिए भी मैंने किसी की सुनी सुनाई बात पे या देखी दिखाई बात पे विश्वास नहीं करती। आप भी इस तरह से ज़रूर ट्राई करना। मैंने जो जो एक्सरसाइज करती हूँ, रोज़ मेरा वीडियो आता है, आप बहुत प्यार देते हो और मुझे बहुत अच्छा लगता है। सारी एक्सरसाइज आपने देखनी है, रोज़ करनी है आपने। खाने पीने का भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। बाकी आपके जो भी क्वेश्चन होंगे आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं सबका रिप्लाई करती हूँ। और मुझे बहुत खुशी होती है जब आप में से कोई बोलता है कि मैं एक्सरसाइज आपके साथ कर रहा हूँ या कर रही हूँ, मैं बहुत मोटिवेट होती हूँ आपकी वीडियो देख के। तो ये चीज़ें ना मेरे को बहुत ज़्यादा खुशी देती हैं। और पता है, मैं भी अगर कितनी भी मुझे प्रॉब्लम हो ना, मैं बीमार भी क्यों ना हो, मैं सोचती हूँ नहीं यार, मैं अपने सब्सक्राइबर के लिए वीडियो ज़रूर बनाऊँगी, क्योंकि यार काफ़ी सारे मुझे देख के एक्सरसाइज करते हैं, तो मैं उनको निराश नहीं कर सकती। तो गाइज़ ये मेरी लास्ट वाली एक्सरसाइज है।
ये हमारा साइड फैट और belly fat बहुत जल्दी कम कर देती है। इस तरह से आपको टांगे थोड़ी सी स्टिच करनी है, जितनी भी आप कर पा रहे हो उस हिसाब से करनी है और अपने जो है पैरों को छूने की कोशिश करनी है। नहीं छू पा रहे हो नीज को ही छू लो, ठीक है। बहुत जल्दी आपका जो है belly fat और साइड फैट कम हो जाएगा। तो गाइज़ ये था मेरा आज का बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल वर्कआउट। कैसा लगा मेरे को ज़रूर बताना। अगर अच्छा लगा होना तो मेरे चैनल को लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि इस तरह की यूज़फुल वीडियो लेके मैं रोज़ आ जाती हूँ। तो ठीक है guys, bye bye, take care, stay healthy.